राजस्थान में महंगाई राहत कैंप की सूची जारी हो गई है, यानी कि हमारे जिले में, हमारी तहसील में, हमारी नगर पालिका में, हमारी ग्राम पंचायत में कब कैंप लगाए जाएंगे, कौन सी तारीख को कौन से स्थान पर कैंप लगाए जाएंगे, ये जानकारी हम अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। और इसके लिए mehangai rahat camp dot Rajasthan dot G O V dot in official portal जारी कर दिए गए। और इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल पर सूची देख सकते हैं कि हमारी ग्राम पंचायत में कौन सी जगह पर किस तारीख को कैंप लगाया जाएगा। राजस्थान में महंगाई राहत कैंप 30 जून 2023 तक लगाए जाएंगे। प्रशासन गांवों के संग और प्रशासन शहरों के संग अभियान के साथ साथ महंगाई राहत कैंप आयोजित होंगे। ग्यारह हजार दो सौ तिरासी से ज्यादा ग्राम पंचायतों में महंगाई राहत कैंप लगाए जाएंगे। और महंगाई राहत कैंप में सबसे जरूरी दस्तावेज है जन आधार कार्ड। जन आधार कार्ड में जुड़ा हुआ कोई भी सदस्य कैंप में जाकर इन 10 सरकारी योजनाओं के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। मुख्यमंत्री गैस सिलेंडर योजना, अन्नपूर्ण फूड पैकेट योजना, फ्री बिजली योजना, इन सभी का फायदा रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद में ही दिया जाएगा। मुख्यमंत्री कामधेनु बीमा योजना, अगर कोई पशुपालक है तो उस पशुपालक के दो पशुओं की बीमा बिल्कुल फ्री में की जाएगी। पाँच सौ रुपये में घरेलू सिलेंडर रजिस्ट्रेशन होने के बाद में ही दिया जाएगा। फ्री बिजली का फायदा रजिस्ट्रेशन के बाद में ही मिलेगा। फूड पैकेट भी रजिस्ट्रेशन के बाद में ही मिलेगा। तो 30 जून से पहले या फिर 30 जून तक आपको महंगाई राहत कैंप में अपना जन आधार कार्ड ले जाकर रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है। अब जरूरी ये है कि हमारे नज़दीक कैंप किस तारीख को है, हम कैसे देख सकते हैं। ऑफिशियल पोर्टल की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो हम यहाँ पर आपको तीन तरीके बताने वाले हैं कि आपके नज़दीक किस तारीख को कैंप लगाया जाएगा, आप किस तरह से देख सकते हैं। तो सबसे पहले इस पोर्टल को ओपन कर लेना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए, ब्लॉक सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद में तहसील या फिर पंचायत समिति का नाम सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद में यहाँ पर आप अपने पिन नंबर या फिर ग्राम पंचायत का नाम या वार्ड नंबर टाइप करके खोजे पर क्लिक कीजिए। जैसे ही हम खोजे पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से कैंप विवरण आ जाएगा कि कौन से स्थान पर कैंप लगाया जाएगा। यहाँ पर हमें लिस्ट मिल जाएगी। तो इस तरह से आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी ग्राम पंचायत में, आपके वार्ड में, आपके तहसील में या फिर पंचायत समिति में किस तारीख को कैंप लगाया जाएगा। ये तरीका नंबर एक है। तरीका नंबर दो के बारे में हम बताएं तो यहाँ पर हमें मिलता है जिलेवार कैंप। इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में सभी जिलों के इस तरह से नाम आ जाएंगे। यहाँ पर हमें अपने जिले के नाम पर क्लिक करना है। जैसे मान लीजिए अगर किसी का जिला अजमेर है, अलवर है, बांसवाड़ा है, तो इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, जिले के नाम पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में इस तरह से तीन ऑप्शन हमें देखने को मिलेंगे।
तीनों ऑप्शन अलग अलग हैं। पहला ऑप्शन है स्थायी कैंप का, यानी कि ऐसे स्थान जिन पर चौबीस चार दो हज़ार तेईस से लेकर तीस छः दो हज़ार तेईस तक हर दिन कैंप लगाए जाएंगे, सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक। दो नंबर है मोबाइल यूनिट कैंप ग्रामीण, यानी कि ये उन कैंप की सूची है जो हमारी पंचायत समिति कैंप की सूची जारी करेंगे कि कौन-कौन सी ग्राम पंचायत में दो दिन कैंप लगाया जाएगा। डेट के अनुसार अगर आपको यहां से आपके ग्राम पंचायत की सूची डाउनलोड करना है तो यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तीन नंबर है मोबाइल यूनिट कैंप शहरी, यानी कि शहरी क्षेत्र में नगरपालिका स्तर पर दो दिन कौन-कौन से स्थान पर कैंप लगाए जाएंगे और किस तारीख को नगरपालिका स्तर पर कैंप लगाए जाएंगे, उनकी सूची हमें यहां पर मिल जाएगी। लेकिन यहां पर हमें जो सूची मिलेगी वो केवल नगरपालिका की मिलेगी और यहाँ पर जो मोबाइल यूनिट कैंप ग्रामीण है यहाँ पर जो सूची मिलेगी वो पंचायत समिति की मिलेगी। और उसके बाद में है स्थायी कैंप, यानी कि ऐसे कैंप की सूची जहां पर हर दिन कैंप लगाए जाएंगे। स्थायी कैंप की सूची से यहाँ पर डेट के अनुसार आप देख सकते हैं कि चौबीस चार दो हज़ार तेईस से लेकर तीस छः दो हज़ार तेईस तक कैंप लगाए जाएंगे। उन कैंप के स्थानों का यहाँ पर हमें नाम मिल जाएगा और यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपके नज़दीक ऐसा कौन सा कैंप है जहाँ पर हर दिन कैंप लगाए जाएंगे, यानी कि तीस छः दो हज़ार तेईस तक रविवार सहित ही कैंप लगाए जाएंगे और सुबह 10 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक स्थायी कैंप कौन-कौन से स्थान पर लगाए जाएंगे ये सूची आप यहां से चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ये पता कर सकते हैं कि आपके ज़िले में, ग्रामीण में, शहरी में या फिर स्थायी कैंप कौन-कौन से स्थान पर लगाए जाएंगे, ये सूची आप इस तरह से देख सकते हैं। साथ ही हमारी पंचायत समिति और हमारी तहसील और नगर पालिका में चौबीस चार दो हज़ार तेईस से लेकर तीस छः दो हज़ार तेईस तक हर दिन कैंप लगाए जाएंगे। हमें अगर इन योजनाओं का फ़ायदा लेना है, महंगाई राहत कैंप में रजिस्ट्रेशन करवाना है, तो इस तरह से हम ये पता कर सकते हैं कि कौन-कौन सी पंचायत समिति पर स्थायी कैंप लगाए गए हैं। तो यहाँ पर पंचायत समितियों के नाम मिल जाएंगे और स्थान का नाम यहाँ पर मिल जाएगा। ग्रामीण क्षेत्र में ग्राम पंचायत स्तर पर किस दिन कैंप लगाए जाएंगे और कौन से स्थान पर कैंप लगाए जाएंगे, ये सूची हमें मिलेगी पंचायत समिति से। अगर हमें नगर पालिका स्तर की सूची चाहिए कि हमारे वार्ड में किस दिन कैंप लगेंगे, तो ये सूची जारी की जाएगी नगर पालिका के द्वारा। यानी कि पंचायत समिति और नगर पालिका स्तर की जो सूची है वो नगर पालिका पर ही मिलेगी और पंचायत समिति पर ही मिलेगी।
तो इस तरह से आप ये सूची देख सकते हैं कि नगर पालिका स्तर पर कौन-कौन से स्थान पर कैंप लगाए जाएंगे, ये यहाँ से सूची मिल जाएगी। साथ ही अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपने ग्राम पंचायत में नहीं रहता है या फिर अपने नज़दीक ग्राम पंचायत नहीं है, दूसरी ग्राम पंचायत है, तो वहां पर भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तीसरा तरीका है कि अपने नज़दीक कौन सा कैंप है हम कैसे देख सकते हैं, तो निकटतम कैंप खोजे पर क्लिक करके आप मोबाइल में जीपीएस ऑन करके चेक कर सकते हैं कि अपने नज़दीक महंगाई राहत कैंप कौन से स्थान पर है, किस तारीख को है। तो यहाँ से आप ये अपने मोबाइल से लोकेशन ऑन करके चेक कर सकते हैं। अब तक महंगाई राहत कैंप में कितने रजिस्टर्ड हो चुके हैं उनकी संख्या यहाँ पर हमें मिल जाएगी। यहाँ पर गैस सिलेंडर योजना के अंतर्गत कितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं उनकी भी डिटेल यहाँ पर मिल जाएगी। हर घर तक 100 यूनिट प्रति माह बिजली फ्री, उनकी भी डिटेल यहाँ पर मिल जाएगी कि अब तक महंगाई राहत कैंप में कितने रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। फ्री राशन, मनरेगा रोजगार योजना, न्यूनतम हर महीने 1000 रुपये पेंशन, कामधेनु बीमा योजना, चिरंजीवी बीमा योजना में कितने रजिस्ट्रेशन महंगाई राहत कैंप के द्वारा किए जा चुके हैं उनकी भी संख्या हमें यहां पर मिल जाएगी। अब हम आपको बताते हैं कि राजस्थान में महंगाई राहत कैंप से संबंधित कोई भी शिकायत या फिर किसी भी प्रकार की हमें अगर जानकारी लेना हो तो कॉन्टैक्ट नंबर की सूची यहाँ पर मिल जाएगी। जिले के अनुसार यहाँ पर हमें कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएंगे, तो इन पर भी संपर्क कर सकते हैं। या फिर आप चाहे कौन से भी जिले से हो 181 पर भी कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर कुछ सवाल दिए गए, प्रश्न दिए गए, उनके बारे में हम आपको बताते हैं। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि यदि महंगाई राहत कैंप बंद हो जाते हैं और एक या एक से अधिक योजनाओं के लिए पंजीकरण नहीं करवा पाता हूं तो क्या होगा? यानी कि महंगाई राहत कैंप में हमने कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया तो क्या होगा, क्या हमारा रजिस्ट्रेशन फिर से हो सकता है? तो इसका जवाब है, राज्य सरकार द्वारा समस्त लाभार्थियों के निवास के नज़दीक प्रत्येक ग्राम पंचायत में, प्रत्येक वार्ड में भी कैंपों का आयोजन किया जा रहा है। साथ ही प्रमुख स्थानों पर भी कैंपों का आयोजन किया जा रहा है। लाभार्थी की सुविधा के लिए रविवार को भी कैंप का आयोजन किया जा रहा है। अतः यह उचित रहेगा कि आपकी सुविधा अनुसार 30 जून 2023 से पूर्व ही रजिस्ट्रेशन करवा लें, यानी कि 30 जून 2023 के बाद में रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। इसलिए महंगाई राहत कैंप में 30 जून 2023 से पहले पहले ही रजिस्ट्रेशन करवा लें ताकि आपको फायदे मिल सकें। तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि महंगाई राहत कैंप अपने हक का लाभ लेने के लिए अपने नज़दीक कौन से स्थान पर किस तारीख को महंगाई राहत कैंप लगाए जाएंगे, आप किस तरह से अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि राजस्थान में महंगाई राहत कैंप कौन से स्थान पर किस तारीख को लगाए जाएंगे, हमारी ग्राम पंचायत में, हमारी नगर पालिका में किस दिन लगाए जाएंगे, हम कैसे देख सकते हैं। उम्मीद आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और नया सीखने को जरूर मिला होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।